साढ़े तीन साल के लंबे इंतजार के बाद दोस्तों रेलवे ने एक खुशखबरी दिया है, आपका एग्जाम दोस्तों रेलवे ग्रुप डी का अगस्त में स्टार्ट होने जा रहा है। लेकिन किनका किनका एग्जाम अगस्त में होगा और अगले महीने किनका होगा, सारी बातें चलिए जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया, लेकिन बहुत लोगों के मन में सवाल है कि हमारा एग्जाम कब होगा, कट ऑफ कितना जाएगा, किस जोन का जारी किया गया है, कौन सा जोन किस सिटी में पड़ रहा है, उनको समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिए तीन ठो यहाँ पे बात लिखा हुआ है, east central railway, south central और वेस्टर्न लिखा गया है, यानी कि मोटा मोटी समझ लीजिए सिकंदराबाद, मुंबई, पटना वगैरह का जारी हो जाएगा। अब ये जारी कब होगा दोस्तों, तो यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि आपका जो एग्जाम सिटी है नौ तारीख को पता चल जाएगा। एग्जाम सिटी किस सिटी में आपका एग्जाम पड़ा है नौ तारीख को पता चलेगा। और यहाँ पे एडमिट कार्ड जो जारी होगा चार दिन पहले, यानी कि जिनका जिनका एग्जाम सत्रह तारीख से लेकर के पच्चीस तारीख के अंदर है उनका तेरह तारीख से दोस्तों एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करना आप स्टार्ट कर लेंगे। लेकिन नौ तारीख से ही आपको पता चल जाएगा कि आपका किस शहर में एग्जाम पड़ा है। अब कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि हम तो भुवनेश्वर डाले थे, हम तो फलना फलना जगह बिलासपुर डाले थे। तो दोस्तों ईस्ट कोस्ट रेलवे जैसे हो गया आपको, साउथ कोस्ट सेंट्रल रेलवे हो गया, इन लोगों का phase two, phase three, phase four में होगा। तो ये कब रेलवे निकालेगा? तो रेलवे अभी ये नहीं बताया है कि अगले अगले फेज का हम कब निकालेंगे, लेकिन जहां तक अनुमान है कि जो एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा उसी दौरान उसके मिड में ही या उसके लास्ट होते होते आपका अगला फेज का निकल जाएगा। अब से बारह दिन के बाद दोस्तों, आज से बारह दिन के बाद उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। आप जो भी पढ़ाई किए थे मैथ, साइंस, रीजनिंग, जीके का, अभी से दोस्तों देखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि कट ऑफ यहाँ पे दोस्तों हाई तो जाने वाला है ही, क्योंकि साढ़े तीन साल का एक लंबा इंतजार होता है। साढ़े तीन साल में एक लाख पोस्ट है, करोड़ों लोग अप्लाई किए हैं, तो दोस्तों आप मिला सकते हैं कि आपका कट ऑफ कितना जाएगा। यूआर का दोस्तों यहाँ पे कम से कम नहीं तो पचहत्तर से अस्सी के बीच में जाने वाला है, इतना समझ जाइए। यूआर का पचहत्तर से नीचे तो जाएगा ही नहीं, इतना आप गारंटी ले लीजिए पचहत्तर से नीचे नहीं जाएगा। क्या कई फेजों में एग्जाम होगा, क्योंकि करोड़ों बच्चे यहाँ पे हैं, सारे बच्चे एग्जाम देंगे, कुछ देंगे, कुछ छोड़ भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में, जितनी बड़ी यहाँ पे आपको वैकेंसी है उतना ही बड़ा संख्या में स्टूडेंट की संख्या है, इसीलिए आ, कई फेजों में रखा गया है। लेकिन घबराइए मत, फेज टू, फेज थ्री वगैरह का जैसे जैसे एग्जाम पहला फेज का स्टार्ट हो जाएगा उसी बीच में आपका नोटिस आ जाएगा फेज टू के लिए भी, फेज थ्री के लिए भी, और आप जाकर के मिला लीजिए कि आपका इस जोन में फेज पड़ रहा है कि नहीं। मान लीजिए जैसे आप भुवनेश्वर से तो ईस्ट कोस्ट में आपका हो गया तो उसका भी नहीं आया है, तो वैसे ही आगे जाकर हम बताएंगे कि किनका किनका कब आएगा, कोई भी नोटिस आएगी उस पर भी हम डिटेल से बताने का प्रयास करेंगे। पढ़ाई लिखाई शुरू कर दीजिए दोस्तों, अब उसमें कोई ढिलाई वाली बात नहीं रखी है, ठीक है। कटऑफ आपका पचहत्तर प्लस जाने वाला है यूआर का, क्योंकि बड़ी संख्या में स्टूडेंट है, पहले से ही ऑलरेडी तैयारी कर रहे हैं, तो कोई ऐसा नहीं कि अब मतलब नंबर कम जाने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे ऑनलाइन भी पढ़ाई हो रहा है, ऑफलाइन भी हो रहा है, तो लोगों का जो है वो नॉलेज बढ़ रहा है पहले से, इसीलिए अपना भी नॉलेज बढ़ाइए, ठीक है। और बारह दिन के बाद ही आपका एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, जिनका भी इसी सेंट्रल जोन में पड़ा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, बेस्ट ऑफ लक। अभी बस इतना ही, मिलते हैं आपसे के साथ।